किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान चैनल में। किसान साथियों, आज हम बात करेंगे नींबू में एक रोग की, जिसे gummosis कहते हैं। gummosis एक फंगल रोग है जो पाइटोपथोरिया नाम से भी जाना जाता है। इसका मुख्य कारण जड़ों से होता है और अगर जड़ में इसका इलाज न करा जाए तो इसे रोक पाना असंभव होता है। एक किसान ऐसा भी, जी हाँ, रविंद्र सियाग, जो kinnow की बागवानी करते हैं। बागवानी तो उनके कई फलों की है, लेकिन kinnow मुख्य रूप से उनका व्यवसाय है। उनका बाग बहुत बड़ा है और बहुत पुराने वृक्ष है। आपने एक बार पहले भी पढ़ा होगा कि उन्होंने अपना एक एक्सपेरिमेंट हमसे साझा किया था इसी बीमारी के बारे में। वो था कि वेस्ट डिकम्पोजर से किस प्रकार इसका हम नियंत्रण करें। किसान साथियों, रविंद्र सियाग जी एक पढ़े लिखे किसान हैं और वो प्रयोग करते रहते हैं। उन्होंने मुझे बताया कि त्यागी जी, मुझे इसका एक इलाज और मिला है जो मुझे पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों ने बताया था। एक लिक्विड होता है सोडियम हाइपोक्लोराइट, जिसे हम साधारण भाषा में ब्लीचिंग पाउडर भी कहते हैं और ये ब्लीचिंग लिक्विड के नाम से भी आता है। मुख्य रूप से यह रसायन दो उद्योगों में बहुत काम आता है। एक है डिटर्जेंट उद्योग, जिसमें साबुन और ब्लीचिंग पाउडर वगैरह बनते हैं, लॉन्ड्री में इसका प्रयोग होता है, और दूसरा है कागज़ का उद्योग। कागज़ और लुगदी बनाने में इसका बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। किसान साथियों, जब मुझे उन्होंने इस बात पर चर्चा की तो मैंने पूछा कि आपने ऐसा क्यों किया, कैसे ढूंढा, आपके अंदर क्या जिज्ञासा थी? तो उन्होंने मुझे बताया कि त्यागी जी, एक वर्ष में इसका खर्चा साठ हज़ार रुपये आता था मेरा। इसमें वो खर्च शामिल नहीं था जो लेबर का होता है और जो स्प्रे में डीजल का खर्चा आता है, उसके अलावा साठ हज़ार होता था। अब वो किस चीज़ में होता था, जब मैंने उनसे बात की तो उन्होंने मुझे बताया कि इसके लिए दो दवाइयाँ हैं। एक है रेडोमिल गोल्ड जो सिजेंटा कंपनी की है और एक है एलियट, एलियट बायर की है। कि दोनों दवाई इस रोग को रोकने में काम आती है। जब ये रोग हो जाता है इसका उपचार करने में काम आती है। फिर मैंने सवाल किया कि आप इसको पहचानते कैसे हैं, तो उन्होंने बताया कि मार्च के मध्य में इसका असर आना शुरू होता है और पहला अगर आप ध्यान से अपने पौधों को देखेंगे तो इसकी एक खासियत होती है कि पूरे पौधे में अगर दस डालियां हैं तो किसी एक डाली के पत्ते पीले होने शुरू हो जाएंगे। उन्होंने मुझे कुछ फोटो भी भेजे हैं जो मैं आपसे साझा कर रहा हूं।
और उन पत्तों को देखकर आपको ये पता चल जाएगा कि पौधे में केवल एक ही शाखा के पत्ते ऐसे हैं या सबके ऐसे हैं। पत्ते पीले होते हैं, फिर सूखते हैं। उसके बाद क्या होता है कि शाखा पर कहीं आपको एक गोंद सा द्रव निकलना दिखाई देता है कुछ दिन बाद। उसके बाद उसमें दराड़ें भी आ जाती हैं, जैसी हमारी घर की दीवारों पर आ जाती हैं दराड़ें, उसकी तरह की दराड़ें आ जाती हैं और जड़ में ये रोग जब भयंकर रूप लेता है तो पूरा पौधा भी सूख जाता है।
फाइटोफ्थोरा के शुरुआती लक्षण है। इसमें पूरी पूरा एकदम ड्रेंचिंग की हुई है।
और अगर एक बार डाली सूख गई तो उसको हरा करना बहुत मुश्किल है, आपको उसे काटना ही पड़ेगा। किसान साथियों, कितना भयंकर रोग है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि बाग में हफ्ते में कम से कम दो बार अवश्य जाना चाहिए और अपने पौधों को देखना चाहिए। नींबू में कैंकर रोग और ये gummosis और ये डाईबैक, ये तीन मुख्य रोग होते हैं। अगर आपने समय पर इनका इलाज नहीं किया तो आपको बहुत नुकसान उठाना पड़ेगा। अब आइए हम देखते हैं इसका इलाज क्या है। सबसे पहला आपको क्या करना है कि नींबू वर्गीय जितने भी फल हैं उन सब में ये रोग होता है, चाहे वो माल्टा हो, चाहे वो कीनू हो, चाहे वो नींबू हो, चाहे वो लेमन हो। सबसे पहला काम आपको ये करना है कि जो आपको भाग खराब दिखाई दे रहा है, जहां पर गोंद है, उसको एक तेज साफ चाकू से साफ करिए। जैसे हम घर की दीवार की दराड़ें भी साफ करते हैं, उसी प्रकार से साफ कीजिए। साफ करने के बाद उन पर बोर्डो पेस्ट लगाइए। बोर्डो पेस्ट कैसे बनाते हैं मैंने ये आपको बताया हुआ है और मेरी वेबसाइट पर ये लिखा भी हुआ है। एक लीटर बोर्डो पेस्ट में आप 100 ग्राम या 100 मिलीलीटर आप अलसी का तेल भी मिला लीजिए। अलसी का तेल मिलाने से क्या होगा कि पेस्ट ज़्यादा समय तक आपके पौधे पर टिकेगा और बारिश से ये धुलेगा नहीं। अलसी का तेल बोर्डो पेस्ट में आसानी से घुलता नहीं है। कोई भी तेल लो, अगर उसे किसी साधारण लिक्विड में डालेंगे तो वो घुलता नहीं है। उसके लिए आपको दो काम करने हैं, या तो अलसी के तेल को गर्म कर लीजिए या उसमें एक शैम्पू का पोच मिला लीजिए, थोड़ा शैम्पू मिला लीजिए और लकड़ी से चलाइए तो ये घुल जाएगा। जब मैंने पहली बार अलसी का तेल मिलाया अपने सीओसी में, तो मैंने पहले सीओसी में अलसी का तेल डाल दिया कि चलो इसमें मिला लेता हूँ, तो वो बिल्कुल नहीं मिला और मुझे वो सारा फेंकना पड़ा। पहले उसमें पानी मिलाइए और जब वो तैयार हो जाए तो उसे अलसी का तेल गर्म कीजिए और थोड़ा गर्म कर कर मिलाइए, फिर उसको ठंडा होने दीजिए, या आप उसमें थोड़ा शैम्पू का पोच मिला लीजिए, बहुत बढ़िया पेंट होता है। तो बोर्डो पेस्ट करिए और बोर्डो मिश्रण का छिड़काव करिए पौधे पर। ये कार्य आपको जो बोर्डो मिश्रण का छिड़काव है ये पंद्रह दिन में फिर दोहराना है।
अब आता है आपका सोडियम हाइपोक्लोराइट, जो उन्होंने हमें बताया है। ये ब्लीचिंग लिक्विड होता है। सोडियम हाइपोक्लोराइट अगर पाँच लीटर की कैन आप खरीदेंगे तो आपको 300 से 400 रुपए में कहीं भी मिल जाएगा। 40 लीटर पानी लीजिए और उसमें 40 एमएल सोडियम हाइपोक्लोराइट मिलाइए। जब वो घुल जाएगा तो इसे पौधे की जड़ों में अच्छी तरह से दे दीजिए। ये ध्यान रखिए कि वहाँ पहले से नमी मौजूद हो ताकि ये जड़ों में अच्छी तरह नीचे तक पहुँच जाए। किसान साथियों, ये जो मात्रा मैंने बताई है ये आठ वर्ष के पौधे के लिए बताई है। अगर आपका पौधा चार वर्ष का है तो आप इसे आधा कर दीजिए, दो वर्ष का है तो उससे आधा कर दीजिए। इस प्रकार आप मिलाइए। कम से कम पाँच लीटर एक छोटे पौधे में अगर आता है तो अवश्य दीजिए, छोटे में बहुत मुश्किल आता है। किसान साथियों, मैंने एक बार बात बार बताई है और मैं फिर दोहरा रहा हूं कि सीओसी का स्प्रे आप अपने पौधों में साल में चार बार कम से कम कीजिए, और अगर हर दो माह में एक बार करेंगे, छः बार करेंगे तो आपके पौधों में कोई रोग नहीं आएगा। चार बार स्प्रे कीजिए और चार बार ड्रिंचिंग भी कर दीजिए। अगर छः बार करेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा, और इन छः में से दो बार उसमें स्ट्रेप्टोसाइक्लिन भी मिला लीजिए। किसान साथियों, मुझे बहुत अच्छा लगता है अब किसान अपने जो अनुभव है मैं मुझसे साझा करने लगे, और आपको पता है कि ये सब मैं एक किसान ऐसा भी सीरीज के अंतर्गत दिखाता हूँ। जो लेख और जो विषय मुझे अच्छे लगते हैं उन पर मैं एक लेख भी लिखता हूँ। रविंद्र सियाग जी का मैं धन्यवाद करता हूँ, उन्होंने मुझे दिया, मेरे से बात भी की और मुझे जो भी मैंने उनसे पूछा मुझे बताया, जिससे कि मैं उस पर एक लेख लिख रहा हूँ। ये लेख दो से तीन दिन के अंदर वेबसाइट पर होगा। किसान साथियों, मैं एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि अब कुछ लोग मुझे बहुत अच्छे मिल गए हैं जो अपना अनुभव साझा करते हैं। नहीं तो अधिकतर लोग क्या करते हैं कि वो जब उनको प्रॉब्लम समस्या आती है तब ग्रुप में पूछते हैं और उसके बाद चले जाते हैं। ये भी ध्यान नहीं रखते कि ये समस्या कम से कम दस बार बताई जा चुकी है और एक ही चीज़ को बार-बार बताते बताते मेरा भी धैर्य जवाब दे गया। इसलिए मैंने एक अलग ग्रुप बनाने का निश्चय किया है जिसमें केवल वही लोग रखे जाएंगे जिन्हें इसमें रुचि होगी, जो इसमें कुछ काम कर सकेंगे, साझा कर सकेंगे। और ये सारे अनुभव हम वेबसाइट पर रखते रहेंगे। जिन लोगों के पास समय नहीं है ग्रुप में आने का, जिन लोगों के पास और कुछ समय नहीं है, जब उनको आवश्यकता होगी वो वेबसाइट जाएं और उस पर देख लें, इससे ही काम चलाएं। क्योंकि जो ये ग्रुप होगा ये पेड होगा और इसमें एक फीस रखी जाएगी जिससे कि इसमें ज़्यादा भीड़ न हो सके और वही किसान आए जो कि कुछ योगदान देते हैं।
किसान साथियों, ये थी आज की प्रस्तुति gummosis यानी पाइटोफथोरा। अगर आपने भी इस तरह का कोई कार्य किया है और दूसरों के साथ साझा करना चाहते हैं तो मुझे अवश्य लिखें, उसकी एक छोटी वीडियो बनाएं और मैं उसको प्रस्तुत करूंगा। ज्ञान बांटने से बढ़ता है। आप भी अपना ज्ञान बांटिए और दूसरों से साझा करिए। और हाँ, घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। अगर आपको खेत पर जाना है, जो कि आजकल बहुत आवश्यक है, फसल कट रही है, तो सामाजिक दूरी का ध्यान रखिए। अपने मजदूरों को भी समझाइए और एक और चीज़ का बहुत ध्यान रखिए कि वो अपने मुंह पर एक हल्का गमछा या कपड़ा बांधकर अवश्य रहें, रखें। घर जाने से पहले अच्छी तरह हाथ धोएं, खाना खाने से पहले अच्छी तरह हाथ धोएं और पैर धोएं अच्छी तरह से, इसका इंतजाम करिए। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। जान है तो जहान है। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।